यहां उपस्तित सभी महानुखावगण राजनेता, लेखक, कभी, विचारक, द्रस्टा बहु आयामी वक्तित्व के धहनी आपने सुना उनके देश के प्रती योगदान को राजनीत के प्रती, सुसासन के प्रती पर मैं दो चीजे कहना चाहूंगा हमारी हम मानेता रही है कि राजनेता, देश और इतिहास बजलते हैं, नया लिखते हैं पर कभी, तो सभ्धता बजलते हैं हजारोबर्स का नया इतिहास लिखते हैं करांतियों का मार्ग प्रसस करते रहे हैं और अतल जी, मूलतस वभावचिश 1988 में जब वो अमरिका में अस्वस्थ हुए उन्हें डॉक्टरों ने बताया कि एक गंभीर रोक के संकेत है तो इसक्ते उन्हों के एक कविता उन्होंने लिखी और जिस पत्रिका में सबसे पहले मुझे काम करने का गौरव मिला उसके संपादक उनके नीजी मित्रों में थे डॉक्टर धर्मीर भारती उनको कविता भेजी वो कविता क्या थी? जो हम अपनी हाँ सास्त्रों में पढ़ते हैं कि किस तरह से कठोपनी सद में बढ़नन है कि नचिकेता यम से पूछते हैं कि मौत क्या है? फिर यक्ष दुस्री संबाद में वो चीज सामने आती है अतली जी में वो चीज किस तरह जीवन जीवित रही? वह कभी रोपिन का कितना विराध था जो आने वाली पीडियों को सदियों तक हजारों वरसों तक जीवन के मौलिक सवालों से रूवरू होने के लिए ताकत देती रहेगी उनकी कभिता थी मौत से ठन गई मौत से ठन गई जूजने का मेरा कोई रादा न था मोड पर मिलेंगे इसका वादा न था रास्ता रोकर वो खड़ी हो गई यो लगा जिंदगी से बड़ी हो गई तु दबे पाओ चोरी छीपे से नवा सामने वार कर फिर मुझे आजमा मौत से बेखबर जिंदगी का सफर साम हर सुर्मई रात बंसी का स्वर पार पाने का कायम मगर होसला देख तुफा का तेवर त्योरी तन गई मौत से ठन गई इतने बड़े व्यक्तित्व के वह धनी थे और ऐसे व्यक्ति जो देश, समाज, मानोता दुनिया को हमेशा प्रणा देते रहेंगे पुरह मौत के सामने भी जाकर क्या कहते हैं कितना उनका आत्मबल, संकल्प और अकल निश्य था जो आने वाली पिढ़ियों को भी हमेशा प्रेरित करती रहेगी कहा उन्होंने हार नहीं मानूंगा रार नहीं ठानूंगा काल के कपाल पर लीखता मिटाता हूं काल के कपाल पर लीखता मिटाता हूं गीत नया गाता हूं अटल जी ऐसे थे काव के कापाल पर निया गीत लिखने वाले ऐसे व्यक्ति भौतिक रूप से गए हो पर वे हमेशा हमारे बीच रहेंगे हमारी बिनमर सद्धांजरी